Hello friends, welcome to my channel daily life mamta sharma. आज मैंने बनाए हैं भरवा बैंगन। तो चलिए शुरू करते हैं कि मैंने इन्हें किस तरह से बनाया है। तो यहाँ ले लिए हैं मैंने पाँच से छः बैंगन और ये लंबे वाले बैंगन लिए हैं, आप चाहें तो गोल वाले भी ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें वॉश करके अच्छे से पोंछ लिया है और इनका जो साइड का पार्ट है हम इसे हटा देंगे और इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सभी बैंगन को अच्छे से क्लीन कर लिया है और हम इन्हें डंठल के साथ बना रहे हैं, तो डंठल हटाइएगा नहीं। तो यहाँ लीजिए, मैंने सारे बैंगन क्लीन कर लिए हैं और अब हम इसमें बीच में से कट लगा देंगे और चेक कर लेंगे कि कहीं बैंगन ख़राब तो नहीं है। कई बार बैंगन ख़राब निकल जाते हैं। और अब बना लेती हूँ मैं यहाँ पर सौंफ और राई का पाउडर और अब हम इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने लाल मिर्च ली है एक चम्मच। इसके बाद हम ले लेंगे थोड़ी सी हल्दी, फिर ले लेंगे हम एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा नमक और यहाँ एक चम्मच, दो चम्मच मैंने लिए हैं ये जो वो राई और सौंफ का पाउडर बनाया है। एक चम्मच ले लेंगे सब्जी मसाला, आधी चम्मच अमचूर पाउडर और यहाँ लहसुन को ले लिया है बारीक करके और थोड़ा सा हम ले लेंगे सरसों का तेल। इसे अच्छे से मिक्स करके बैंगन में फिल कर देंगे अच्छे से। इस तरह से एक एक करके हम सारे बैंगन में मसाला भर देते हैं और सभी बैंगन में मसाला भरने के बाद हम इसे छौंक देंगे। यहाँ ले ली है मैंने कढ़ाई, उसमें डाला है सरसों का तेल। उसमें डाल देते हैं एक चम्मच जीरा, थोड़ा सा हींग और इसके बाद हम ले लेंगे यहाँ एक बड़ी प्याज और दो ग्रीन चिली, इसको बारीक चॉप कर लिया है, ये भी हम इसमें डाल देंगे। और इन्हें हमें आधा ही पकाना है क्योंकि ये बैंगन के साथ भी पकेंगे और अगर हम इन्हें एकदम ब्राउन कर लेंगे तो फिर बैंगन डालते वक्त तो ये बिल्कुल जल ही जाएँगे, तो हमें इन्हें हाफ ही पकाना है। और अब हम इसमें बैंगन को रख देते हैं, एक एक करके सभी बैंगन इसमें रख देते हैं और इसे लिड से कवर करके दो से तीन मिनट के लिए रख देते हैं। दो तीन मिनट बाद हम चेक करेंगे कि नीचे से हमारे बैंगन पक चुके हैं और बैंगन का कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इन्हें पलट देते हैं और फिर से हम इसे कवर कर देंगे। पाँच मिनट बाद हमने चेक किया तो कुछ कलर इसका अब ऐसा हो गया है। तो देखिए कहाँ तो ये पर्पल कलर के थे और अब किस कलर के हो गए हैं। इसका मतलब है कि बैंगन अच्छे से चारों तरफ से पक चुके हैं। और बस अब हम इसे पाँच मिनट के लिए और पका लेना है।
और अगर आपको सूखा सूखा लगे तो एक से डेढ़ चम्मच जो छोटी चम्मच होती है उसमें पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए, अब सब्ज़ी लगभग तैयार हो चुकी है। गैस को हम ऑफ़ कर देंगे और अब हम इस बैंगन की सब्ज़ी को निकाल लेते हैं और इसमें हरा धनिया डालकर इसे हम सर्व कर देंगे। तो ये लीजिए, झटपट तैयार हो गई है भरवा बैंगन की सब्ज़ी। आई आप सभी से बनाएँ, खाएँ और मुझे बताएँ कि कैसी लगी आपको ये recipe. Thank you for watching my video.